नमस्कार, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है Explore More में। आज इस वीडियो में आप लोगों को कुछ बेसिक समझाने वाला हूँ जो आप लोगों का विनिंग रेशियो बढ़ा देंगे। बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि सेम टीम के साथ खेला जाता है। जो भी टीम मैं आप लोगों को कम्युनिटी में प्रोवाइड करता हूँ, चाहे टेलीग्राम हो या व्हाट्सएप कम्युनिटी के लोग हो, बट मैंने देखा है बहुत सारे लोग सेम टीम के साथ मेरे कंपेरिजन में उनके लॉसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो मैं आप लोगों को सिंपल बेसिक ऐसी चीज़ बताऊँगा, अगर आप लोग वो फॉलो करोगे तो आपको जो विनिंग रेशियो है, यानी कि जो Winning Rate है, आप लोगों का सक्सेस रेट है, वो ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट बढ़ जाएगा। ये मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ। तो मेक श्योर वीडियो को अंत तक ज़रूर देखा। वीडियो में कुछ भी वैल्यूएबल लगता है ना, कुछ भी सीखने को मिलता है तो डेफिनेटली एक लाइक ज़रूर कर देना। बेसिक चीज़ें बताऊंगा जो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती हैं और मैं आप लोगों को प्रैक्टिकली समझाऊंगा। वैसे तो मैं बहुत बार ये बात बता चुका हूँ वर्बली कि ये फॉलो करोगे तो डेफिनेटली बहुत अच्छा कर सकते हो, बट मैं आप लोगों को एक बार प्रैक्टिकल एग्जांपल के साथ बताना चाहता हूँ आज के मैचेस को लेके। सबसे पहले मैं बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो पे आता हूँ डायरेक्टली। आप लोग देख सकते हो आज जो C S K versus S R H का मैच था उसमें मैंने लगभग 21 कॉन्टेस्ट ज्वाइन करे हैं, जिसमें ग्रैंड लीग भी मिक्स है और हेड टू हेड भी हैं। 19 कॉन्टेस्ट वॉन करें हैं, दो हेड टू हेड लॉसेस हैं। मैं सबसे पहले लॉसेस पे आता हूँ, उसके बाद आप लोगों को समझाऊंगा कि क्यों है ऐसा। आप देख सकते हो यहाँ पे आ, अभी तक हेड टू हेड नहीं आया। Head to head five seven five zero वाला, यानी कि पाँच हज़ार सात सौ पचास वाला मैंने हेड टू हेड खेला था एक, उसमें मैं हारा हूँ। नीचे और चलते हैं, यहाँ पे देखोगे पाँच हज़ार सात सौ पचास वाला ही नेक्स्ट जो कॉन्टेस्ट है वो मैं जीता हूँ। सेम पॉइंट्स हैं, सेम टीम है जो आप लोगों को प्रोवाइड करी थी, कुछ भी चेंज नहीं है। सबसे पहले ये दिखा दूँ, सेम टीम है जो मैंने आप लोगों को प्रोवाइड करी थी हर कम्युनिटी में। यहाँ पे जाएंगे, टू एट सेवन फाइव वाला मैंने जो कॉन्टेस्ट ज्वाइन करा है वो जीता हूँ। नेक्स्ट जो कॉन्टेस्ट है दो हज़ार आठ सौ पचहत्तर वाला, वो मैं हारा हूँ। उसके बाद एट सेवेंटी सिक्स वाला मैं जीता हूँ, ग्यारह सत्रह सौ वाला भी जीता हूँ, सत्रह सौ पचास वाला दोबारा जीता हूँ। और यहाँ पे एक थ्री मेंबर वाला कॉन्टेस्ट भी था जो मैंने ज्वाइन करा था नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का, उसमें ही मेरी फ़र्स्ट रैंक है। तीन मेंबर्स थे इसमें, उसमें ही फ़र्स्ट रैंक है, सोलह हज़ार कुछ मैं जीता हूँ। अब आ जाते हैं कि स्टार्ट वाइज आते हैं, जो तो कॉन्टेस्ट में हारा हूँ उसके स्टैट्स पहले चेकआउट करते हैं, फिर मैं आप लोगों को समझाऊंगा कि ऐसा क्यों है। ये आ जाते हैं, सबसे पहले आ जाते हैं पाँच हज़ार सात सौ वाली लॉस पे आ जाते हैं। यहाँ आप देखोगे, यहाँ चलते हैं, यहाँ आप लोग देखोगे जो मेरा ओपोनेंट है जो जीता है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सिर्फ सत्ताईस अट्ठाईस पॉइंट का है। बट अगर प्रैक्टिकली हम देखें जो विनिंग रेशो है इसका, लड़की का जो भी है, लड़का है या लड़की है, इसका जो विन रेट है वो है फिफ्टी सिक्स परसेंट, छप्पन परसेंट का विन रेट है। अब यहीं पे चलते हैं, पाँच हज़ार सात सौ पचास वाला जो नेक्स्ट कॉन्टेस्ट में जीता हूँ उसको भी देख लेते हैं एक बार, ताकि आप लोगों को पता चल सके कि मैं एग्जैक्टली जो कहना चाहता हूँ वो बात बिल्कुल ही प्रैक्टिकली अप्लाइड है और ये होता है। ये देख सकते हो, ये जो यूज़र है इसका विन रेट है थर्टी एट परसेंट। बहुत ही ईजिली मैंने इससे कॉन्टेस्ट जीत लिया पाँच हज़ार सात सौ पचास वाला। अब ऐसे ही अट्ठाईस सौ वाला कॉन्टेस्ट भी एक बार देख लेते हैं। अट्ठाईस सौ वाला कॉन्टेस्ट जो मैंने जीता है एक बार उसका देख लेते हैं, ये जो मैंने जीता है उसका देख लेते हैं। इसमें पॉइंट डिफरेंस है चार हज़ार चार सौ चौवालीस करें इसने, और विन रेट है इसका फोर्टी थ्री परसेंट। अब हम नेक्स्ट आ जाते हैं, दो बार नीचे नीचे बार बार स्क्रॉल करना पड़ रहा है, बट दोबारा अट्ठाईस सौ पचहत्तर वाला नेक्स्ट कॉन्टेस्ट भी देखते हैं जो मैंने हारा है।
अट्ठाईस सौ पचहत्तर वाला ये जो कॉन्टेस्ट में आ रहा हूँ, इसमें देखते हैं जो बंदा है उसका विन रेट कितना है, फिफ्टी फोर परसेंट एग्जैक्टली जो मेरा विन रेट है उसके बराबर, मतलब बिल्कुल ही बराबर का कॉन्टेस्ट था, कंपटीशन था, दोनों प्लेयर का विन रेट काफ़ी अच्छा है, पाँच सौ पंद्रह पॉइंट्स हैं, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बट स्टिल अब जो बाकी जो मेरे कॉन्टेस्ट हैं उनमें तो मैं वन हुआ हूँ, बट मैं आप लोगों को स्टिल एक बार एग्जांपल के तौर पे वो दिखा देता हूँ कि इनका विन रेट क्या था। देख सकते हैं यहाँ पे, आ, इसका देखोगे fifty three percent win rate है और इसका forty nine percent win rate है। थ्री मेंबर भी मैं जीता हूँ सेम पॉइंट्स के साथ। अब मैं इससे बताना क्या चाहता हूँ आप लोगों को कि मैं कॉन्टेस्ट दिखाने से मेरा सिंपल सा एक मकसद था कि आ, अगर आप लोग किसी भी ऐसे ओपोनेंट के साथ ज्वाइन करते हो ना जिसका विन रेट फिफ्टी परसेंट से ऊपर है, तो आप लोगों के चांसेस रहेंगे हेड टू हेड जीतने के फिफ्टी टू फिफ्टी परसेंट ही रहेंगे, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट रहेंगे। बट अगर आप लोग ऐसे कॉन्टेस्ट ज्वाइन करते हो जिसमें ऑलरेडी मेंबर इंक्लूडेड है, सपोज करते हैं आप अट्ठाईस सौ पचहत्तर वाला एक कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर रहे हो जिसमें एक बंदा ऑलरेडी इन है, तो आप लोग ईजिली ज्वाइन कर सकते हो उसके साथ। ज्वाइन करने से पहले आप लोग उसके स्टैट्स चेकआउट कर सकते हो। चलो मैं डायरेक्टली आप लोगों को इम्प्लाइड करके बताता हूँ। ये कोलकाता और डीसी का मैच है। अभी एक सिंपली टीम फॉर्म कर लेते हैं, सिर्फ एग्जांपल के तौर पे मैं ऐसे ही ग्यारह प्लेयर ले लेता हूँ, ये टीम मत लगाना। सिंपली आप लोगों को दिखाने के लिए मैं ऐसे ही ग्यारह प्लेयर अभी ले रहा हूँ, जो हो सकते हैं इसमें चेंजेस हो सकते हैं, बट अभी के लिए ले रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे ले लूँगा, मैंने ग्यारह प्लेयर की टीम बना ली, कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने कर लिया। अब हम आ जाते हैं यहाँ पे इसकी मैच ज्वाइनिंग में जाते हैं, कॉन्टेस्ट देख लेते हैं आप, पहले फ़िल्टर कर लेता हूँ, सिंगल एंट्री करता हूँ। अब यहाँ पे आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, बहुत सारे कॉन्टेस्ट आप लोग को मिल जाएंगे जिसमें विनिंग रेट देख सकते हो, सेवेंटी वन परसेंट का विनिंग रेट है। आप ज्वाइन करोगे तो यहाँ पे जीत सकते हो ईजिली। अब यहाँ पे सिंगल है यानी कि दो स्पॉट वाली है, ज्वाइनिंग वाली देखते हैं, यहाँ पे ज्वाइन हो रखे हैं ऑलरेडी तीन स्पॉट वाली और लीडर बोर्ड में ऑलरेडी चार बंदे हैं इसमें सिंगल वाली में, ये भी छोड़ देते हैं। हेड टू हेड कॉन्टेस्ट देखते हैं यहाँ पे कोई ज्वाइन हो रखा हो, thirty three percent winning rate है यानी कि छः स्पॉट है, ये भी हमारे मतलब की नहीं है। स्पॉट जिसमें स्पॉट कम होना वो देखते हैं, आ, सिंगल सिंगल स्पॉट सात तीन, ये तीन मेंबर वाला कॉन्टेस्ट है। अब इसको देख लेते हैं एक बार। लीडर बोर्ड पे जाओगे तो दो बंदों ने ऑलरेडी ज्वाइन हुए हैं, एक स्पॉट रह रही है और मैं यहाँ पे ज्वाइन कर सकता हूँ। अब ज्वाइन करने से पहले मैं यहाँ पे स्टैट्स चेक करता हूँ। Thirty eight percent win rate है इसका बंदे का, किंग ऑफ कजालापुर जो भी है, और यहाँ पे fifty six percent win rate है, यानी कि अगर आप लोग यहाँ पे ज्वाइन करते हो कॉन्टेस्ट तो आपके चांसेस फिफ्टी फिफ्टी रहेंगे, क्योंकि एक एक कंटेस्टेंट बहुत हाई अच्छा है मतलब आपके लेवल का है, और एक कंटेस्टेंट काफ़ी लो लेवल का है। अगर यही बंदा होता ना सिर्फ हेड टू हेड में तो आप बहुत ही ईजिली ज्वाइन करके विन कर सकते हो। तो बेसिकली मेरा कहने का मतलब है सबसे बेसिक चीज़ ये है कि अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हो ना तो एक बार आप लोग ज़रूर से ज़रूर वही कॉन्टेस्ट ज्वाइन करा करो जिसमें ऑलरेडी मेंबर हो, ताकि आप लोग स्टैट्स चेक करके आप लोग ईजिली ज्वाइन करके सेफ टीम के साथ भी विन कर सकते हो। जिसकी बैंगलोर वाले मैच में देखोगे जो मैंने आठ में से आठ कॉन्टेस्ट विन करे, ऑफकोर्स ग्रैंड लीग थी, एक हेड टू हेड था, बस एक हेड टू हेड ज्वाइन करा और उसमें बहुत ही ईजिली विन करा। सेम टीम एग्जैक्टली जो आप लोगों को प्रोवाइड करी थी इसी टीम के साथ मैं खेला था और बहुत ही ईजिली मैं ये कॉन्टेस्ट जीत गया। अब इसमें बंदे का अगर आप लोग स्टैट्स चेक करोगे तो sixty percent win rate है, विन रेट है जो कि बहुत ही एक्सेस है और बहुत अच्छा है। बट ये नहीं है कि हर बार ये चीज़ वर्क करेगी, मैं सिंपली इसका भी आप लोगों को इसलिए दिखा रहा हूँ, मैं सिंपली आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये नहीं कि हर बार ये वर्क करेगी और हर बार आप लोगों को स्टैट चेक करना है, बट मैं आप लोगों को स्टिल रिकमेंड करूँगा आप लोग वही कॉन्टेस्ट ज्वाइन करो। अगर आप लोगों का लॉसेज में होना और आप लोगों को अपना विन रेट बढ़ाना है और टीम पे इतना भरोसा नहीं है, सिर्फ सेफ टीम किसी की कॉपी करते हो, तो आप लोग ये श्योर करो कि आप लोग टाइम निकालो और स्टैट्स चेक करो सबसे पहले, और जो कॉन्टेस्ट ज्वाइन हो उस कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करो। एक और चीज़ जो आप लोग सीखने को मिल सकती है आप लोगों को वो क्या है, जैसे आप लोग सपोज़ करो कॉन्टेस्ट कोई सा भी खेल रहे हो, जैसे कोलकाता और डीसी के मैच में आप कोई कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना चाहते हो हेड टू हेड, तो सबसे पहले आप लोग जैसे अभी तेरह घंटे बच रहे हैं मैच में, तो आप लोग तेरह घंटे पहले ज्वाइन करोगे तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। स्पेशली अगर आप लोग लेट नाइट ज्वाइनिंग करते हो तो बहुत बढ़िया रहता है, काफ़ी वीक प्लेयर मिलते हैं और काफ़ी सारे अनएडिटेड भी आते हैं, क्योंकि IPL में बहुत सारे लोग खेलते हैं, ऑफकोर्स सी बात है। एंड मोमेंट में कभी भी मत ज्वाइन करना, हमेशा अगर एक दिन प्रियोर नहीं कर सकते तो एटलीस्ट आप लोग पाँच छः घंटे प्रियोर ज़रूर ज्वाइन कर लेना है हेड टू हेड खेलना है तो। क्योंकि क्या होता है, मैं तो यूजुअली पाँच से छः घंटे पहले ज्वाइन करता हूँ, क्योंकि Dream11 का क्या है, आप लोग वैसे किसी भी वेबसाइट या किसी भी फैंटेसी एप्लीकेशन पे खेल सकते हो, बट Dream11 का क्या है ना, इसमें बहुत ही जल्दी कॉन्टेस्ट फिल होते हैं। जब दो तीन घंटे रह रहे होते हैं ना, तो हेड टू हेड काफ़ी जल, जल्दी फिल होते हैं। मैं ज्वाइन करता हूँ ना, एक आध मिनट में ही दूसरा बंदा आ जाता है, या अगर किसी बंदे ने ज्वाइन कर रखा हो मैं तुरंत ज्वाइन कर लेता हूँ, तो काफ़ी जल्दी जल्दी कॉन्टेस्ट यहाँ पे फिल होते हैं। तो इसलिए Dream11 काफ़ी अच्छा है। बाकी आप लोग किसी भी ऐसी एप्लीकेशन को ट्राई करना जिसमें ऑलरेडी यूज़र हो, यूज़र बेस हो। अगर यूज़र बेस नहीं होता, मैंने एक आ, नाम नहीं लूँगा, बट मैंने एक और फैंटेसी एप्लीकेशन ट्राई करी थी, उधर हेड टू हेड खेलने की कोशिश करी थी, उधर छः घंटे तक किसी बंदे ने ज्वाइन ही नहीं करा था। तो इसलिए मैं बाकी किसी एप्लीकेशन को प्रेफर नहीं करता, मैं Dream11 को प्रेफर इसलिए करता हूँ क्योंकि इसमें ज्वाइनिंग बहुत जल्दी हो जाती है और टाइम ज़्यादा नहीं लगता है। ये एक पॉजिटिव साइड है Dream11 की, बाकी आप लोगों की चॉइस के ऊपर है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो सबसे बेसिक है, आप लोगों को क्या करना है, आप लोग हेड टू हेड खेल रहे हो ना, आप लोगों को रिस्की पिक अवॉइड ही करनी है। जैसे आज हेड टू हेड देखोगे, मैंने ऑलमोस्ट सारे हेड टू हेड बहुत ही ईजिली विन करे और बहुत ही गैप के साथ विन करे। और जो मैंने टीम आप लोगों को प्रोवाइड करी थी ना, वो बहुत ही सेफ टीम थी। इस टीम में मैंने कोई भी रिस्की पिक नहीं ली, जो प्लेयर परफॉर्म कर रहे हैं उन प्लेयरों को प्रेफर करा, ओपनिंग पेयर लिया, और कोई भी मतलब जो प्लेयर ऑलरेडी सिलेक्टेड सिलेक्शन जिनका हाई था वही ग्यारह प्लेयर हैं जिनका सिलेक्शन हाई था, और बेसिक सी टीम बनाई है और कैप्टन वाइस कैप्टन बस अपनी चॉइस का रखा है। और इस टीम से मैंने बहुत ईजिली ऑलमोस्ट सारे कॉन्टेस्ट विन कर लिए। तो अगर आप लोग हेड टू हेड खेल रहे हो तो मेक श्योर करो आप लोग सेफ टीम के साथ जाओ, रिस्की पिक मत लो, क्योंकि IPL में बहुत सारे लोग रिस्की पिक उतार देते हैं। हालांकि जैसे कि अब बैंगलोर वाले मैच में अभिषेक शर्मा कोई लाया होगा, इस वाले मैच में अभिषेक शर्मा कोई लाया होगा सनराइजर्स हैदराबाद में अगर सामने आपके, तो ऑफकोर्स आप जो मैं एक आध दो कॉन्टेस्ट हारा हूँ उसमें डिफरेंस ही अभिषेक शर्मा था, बट मैं उसको नहीं लेके गया था, सिर्फ दस परसेंट सिलेक्शन रेट था और हर बार ऐसा वर्क नहीं करता है। रिस्की पिक मत लेके चलो, सेफ टीम बनाओगे तो बहुत ही ईजिली विन कर लोगे हेड टू हेड। सबसे तीन चीज़ें जो आप लोगों को ध्यान रखनी है, एक स्टैट चेक करके ज्वाइन करो और ऑलरेडी जो ज्वाइंट कॉन्टेस्ट हो उसको ज्वाइन करो। दूसरी चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आप लोग सेफ टीम के साथ उतरो, रिस्की पिक मत लो, क्योंकि IPL में बहुत सारे लोग ले लेते हैं नई नई पिक्स को, रिस्की पिक मत लो, सेफ टीम के साथ उतरो। और तीसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि प्योर ज्वाइन करो, कि अगर आप लोग प्योर ज्वाइन करोगे, एडवांस में ज्वाइन करोगे, अगर आज का मैच अभी चल रहा है, सपोज़ करो कोलकाता और इसकी चल रही है और यहाँ पे आप लोग बैक चलोगे ना, नीचे आ जाओगे, नीचे आ, एक दिन का ऑफ है यहाँ पे, सनराइजर्स हैदराबाद और गुजरात के जो कॉन्टेस्ट हैं वो खुल गए हैं, इधर के हेड टू हेड आके ज्वाइन कर लो तो आप लोगों को काफ़ी अच्छा मैचअप मिल जाएगा, काफ़ी अच्छा कंपटीशन मिल जाएगा। क्योंकि बहुत सारे जो ऐसे वीक प्लेयर हैं ना जो हमारी तरह मतलब वीक हैं, अपने पैसे सोच समझ के लगाते हैं, तो वो हमेशा पहले ही कॉन्टेस्ट ज्वाइन करते हैं, ताकि वो सपोज करते हैं कि, और अलार्म ज़रूर सेट कर लेना, मिस आउट मत करना, मैच मिस आउट करोगे तो अनएडिटेड टीम भी चली जाती है कभी कभार, मेरे साथ भी काफ़ी बार हुआ है, तो वो मत करना, अलार्म ज़रूर सेट करना। और कोई भी बंदा जो भी इन्वेस्टिंग कर रहा है ना और हेड टू हेड टीम खेल रहा है, अगर आप लोग ये सोचते हो ना कि छोटा मैचअप खेलेंगे, कि आप लोग छोटे कॉन्टेस्ट खेल रहे हो, जिसकी बाईस रुपये हो गए, सैंतीस रुपये हो गए, पचास रुपये, सौ रुपये तक के कॉन्टेस्ट खेल रहे हो ना, उसमें कंपटीशन बहुत ज़्यादा हाई है। मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा कि अगर आप लोग पे ज़्यादा अमाउंट नहीं है खेलने के लिए तो एटलीस्ट दो सौ, ढाई सौ या चार सौ रुपये जोड़ो और उसका कॉन्टेस्ट खेलो, क्योंकि उसमें जो कंपटीशन होता है वो लाइबल होता है, मतलब उसमें आप लोग जीत सकते हो, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस रहता है। बट अगर आप लोग बिल्कुल छोटे कॉन्टेस्ट खेलते हो ना, उसमें क्या होता है, बहुत सारे ऐसे यूज़र होते हैं जिनको ना काफ़ी अच्छी विन रेट है, जिनकी sixty sixty five win rate है, वो बल्क में ज्वाइन करते हैं। ये बात मैं आप लोगों को बता रहा हूँ क्योंकि मैं ना एक बार में आप लोगों को अभी एग्जांपल नहीं दिखा सकता, बट अगर मैं कल खेल के आप लोगों को दिखा दूंगा। वैसे कोलकाता और डीसी के मैच में मैं अगर सारे छोटे कॉन्टेस्ट ज्वाइन करूँगा ना, वही टीम के साथ मैं बड़े कॉन्टेस्ट विन कर लूँगा, बट छोटे कॉन्टेस्ट नहीं विन कर पाऊँगा, क्योंकि ना वो बल्क में यूज़र एक ही बंदा बार बार भी ज्वाइन होता है। क्योंकि अगर आप लोग सपोज़ कर रहे हो हज़ार रुपये हैं, तो आप लोग सोचते हो कि छोटे कॉन्टेस्ट में बहुत सारे ज्वाइन कर लेता हूँ, तो बहुत सारे बंदे वैसे ज्वाइन करते हैं जिनका विन रेट बहुत अच्छा होता है, और यूजुअली छोटे कॉन्टेस्ट में कंपटीशन बहुत हाई है। और जो बड़े लेवल के जो हैं रिवॉर्ड जिसमें है उसमें हाई इन्वेस्टमेंट है, बट कंपटीशन थोड़ा बराबर का हो जाता है और कभी कभार लो भी आ जाता है, जिसकी आजकल मैचअप्स में आ रहा है और IPL में बहुत सारे यूजुअली लोग खेलते ही हैं। तो बेसिकली मैं आप लोगों को सिंपली ये बताना चाहता, I hope आप लोग कुछ समझे हो इस वीडियो से। ज़्यादा टाइम ले लिया हो तो I am really sorry, but इस वीडियो में कुछ भी सीखा हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे बिल्कुल नहीं हो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अगर आप लोग फैंटेसी रिलेटेड अपडेट चाहते हो टेलीग्राम चैनल को फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। साथ ही साथ चैनल की मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो, जिससे आप लोगों को व्हाट्सएप कम्युनिटी में ऐड करके आप लोग को भी पिक्स Exchange22 की पिक्स और आप लोगों को Dream11 टीम प्रोवाइड कर दी जाएगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, देखते Explore More, धन्यवाद।